के रेट में अमेरिका में काफ़ी बड़ा तेजी देखने को मिला है, मतलब आप देख के चौंक जाओगे। ये रहा आपके सामने, यहाँ केवल अभी देखो 10 मिनट पहले ही बाजार ओपन हुआ, केवल 10 मिनट पहले, और देख सकते हो किस कदर आपको तेजी देखने को मिला, 400 पॉइंट से भी ज़्यादा, मतलब डेढ़ पॉइंट, डेढ़ परसेंट। और बाजार तो अभी ओपन हुआ है, देख सकते हैं बाजार केवल ऊपर ही जाने के मूड में है, केवल ऊपर ही जाने के मूड में है। जैसे बाजार खुला है यहाँ देख सकते हो धड़ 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 भागना स्टार्ट कर दिया। अभी देख रहे हो इंडियन मार्केट में किस कदर पिछले एक महीने से तेजी देखने को मिला, सिक्स टू सेवन परसेंट बाजार रिकवर हो चुका है। इसी बाजार के अंदर में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपको डरा भी रहे हैं, क्योंकि देखो कल के डेट में जब ये बाजार गिरता है तो लोग डरा देते हैं, फिर बाजार भागता है तो लोग ऊपर जाने के लिए बोल देते हैं। भाई मैं पिछले एक महीने से मैं आपको बोल नहीं प्रॉफिट करके दिखा रहा हूँ पिछले एक महीने से। अगर आप अभी कमेंट करो तो मैं अभी भी एक महीने वाला पहले से वीडियो बना-, दिखाना स्टार्ट कर दूंगा, वो भी यहाँ पर लाइव में। और सारे स्टॉक्स में भी प्रॉफिट हो रहा है। देखो मैं आपको इतना ही बोलूँगा कि इंतज़ार करते रह जाओगे, सब कुछ खत्म हो जाएगा। अपने आप से पूछो, अगर मार्केट के बारे में भी अगर एक परसेंट भी जानकारी आपको है, एक परसेंट भी नॉलेज है आपको स्टॉक मार्केट के बारे में, तो अपने आप से पूछो, पूछो क्या मार्केट परमानेंट गिरेगा या टेम्परेरी गिरेगा? आपको क्या लगता है? मेरे हिसाब से तो बाजार में टेम्परेरी गिरावट है और परमानेंट तेजी है। तो भाई टेम्परेरी चीज़ों से क्यों डरना, क्यों डरना फिर? और ऑलरेडी अगर देखोगे अमेरिका में तो भाई मैं क्या ही बताऊं, बताने वाली चीज़ तो है नहीं, देखने वाले लोग देख रहे हैं। अमेजोन जैसा स्टॉक 50% गिरा हुआ, टेस्ला जैसा स्टॉक 50% गिरा हुआ, अगर डाउजो और गिरा ना तो ये 60-70% गिर जाएंगे। पता है आपको? थोड़ी सी एक छोटी सी नॉलेज मैं आपसे पूछना चाहता हूँ यहाँ पर, एलन मस्क कितना टैक्स भरते हैं एक साल में, पता है आपको? 85,000 करोड़, 85,000 करोड़, मतलब मोर देन 80,000। देखो वेरिएबल थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जा सकता है। बताइए भाई आपको क्या लगता है उनकी कंपनी 50% नुकसान में चल रही है? जेफ बेजोस, आप सोच लो, ये वो लोग हैं ना जिनसे देश चलता है भाई, दुनिया चलती है ये लोगों से, समझ रहे हो, इकोनॉमिक चलता है। तो 50% उन सारे स्टॉक गिरे हुए हैं। आपको क्या लगता है ये सारे स्टॉक 70-80% गिर जाएंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। जो हो गया सो हो चुका है। देख लीजिए 83,000 करोड़, अगर मैं गलत, देखो मैंने बोला ना थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता, बताओ भाई इनकी इनकम समझ रहे हो, ये मतलब कितना कमाते हैं, 22 लाख करोड़ की संपत्ति है भाई, 22 लाख करोड़, मुकेश अंबानी से 2-3 गुना ज़्यादा। तो भाई इनकी कंपनी 50% गिरा हुआ, 50%, आपको क्या लगता है 70-80% गिर जाएगा? नहीं, हो ही नहीं सकता। अमेरिका कभी भी नहीं चाहेगा, कभी भी नहीं चाहेगा कि मेरे बाजार में इतना गिरावट हो, क्योंकि भाई जब लॉस होगा तो भाई उन्हीं को लॉस होगा ना, उनके देश को नुकसान होगा ना, बिल्कुल। तो भाई अमेरिका कभी नहीं चाहेगा। 2008 में किस वजह से गिरावट देखने को मिला था पता है? अमेरिका की वजह से ये सारी चीज़ें हुआ था, अमेरिका की वजह से हुआ था, और संभाला भी उसी ने, क्योंकि वो चाहता है कि भाई वो कभी पीछे नहीं रहना चाहता किसी भी दुनिया से। तो याद रखिएगा जो हो चुका सो हो गया पूरे। देखो कोविड भी मैं आपको बता दूं कि भाई 2 साल कोविड रहा था, लेकिन बाजार केवल एक महीने में रिकवर ले लिया था।
आजकल के डेट में देखोगे क्लीन साइंस जैसे स्टॉक, ये जो स्टॉक का जब IPO आ रहा था तो जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं, अनिल सिंह सिंघानिया जी, सिंघवी जी हैं, मैं तो मतलब मुझे पता नहीं है, मैं देखता नहीं हूँ करके, आ, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं जानता, जानता हूँ भाई, मैं बिल्कुल जानता हूँ, दिल से मतलब बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट भी करता हूँ उन लोगों का, तभी तो उनके पिक्चर लगाता हूँ कभी कभी प्यार से, ठीक है। तो उन्होंने बताया था कि ये स्टॉक आप IPO में ले भी सकते हैं, गेन भी होगा, और ऊपर से IPO के बाद लॉन्ग टर्म के लिए आप खरीद भी सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों ने मिस कर दिया होगा, तो लीजिए दोबारा आपके पास ये मौका मिल चुका है। देखिए जहाँ से स्टार्ट हुआ था वहाँ पर ही आके ख़त्म हुआ है, देख लीजिए जहाँ से स्टार्ट हुआ था। तो जब ये स्टॉक पहले सस्ता था और 100% भाग गया था ये स्टॉक, देखिए जब ये स्टॉक 100% भाग गया था तब और अच्छा था, तो अब तो गिरे हुए प्राइस पे मिल रहा, तो फिर आप क्यों टेंशन लेना, जहाँ से स्टार्ट हुआ था कहानी वहाँ पे ही आके आपको मिल रहा। तो यहाँ से मुझे लगता है कि ये स्टॉक जब भागेगा तो और बड़ा रिटर्न निकाल के देगा। और मुझे भी याद है, मुझे भी याद है कि ये स्टॉक मैंने आपको बहुत बहुत नीचे बताया था, और नीचे क्या इसी प्राइस के आजू बाजू मैंने वीडियो बनाकर आपको बताया था, इसी प्राइस के आजू बाजू। बताइए ऊपर वाले की दया है कि लगभग दोबारा मौका मिला है वीडियो बनाने का, वो भी सेम प्राइस पे, बताइए सेम प्राइस पे। तो क्या लगता है आपको दोबारा मौका आप छोड़ना चाहोगे? क्या लगता है आपको दोबारा आप इग्नोर करना चाहोगे, जैसे लास्ट टाइम बहुत सारे लोगों ने इग्नोर कर दिया था? देखो मैं तो नहीं छोड़ने वाला, अच्छे स्टॉक जितने जितने अच्छे स्टॉक मिल रहे हैं वो नीचे में खरीदना है और कई गुना ज़्यादा रिटर्न निकाल के देगा। देखिएगा ये सारे स्टॉक जब आसमान छू जाएंगे ना तब सभी लोग वीडियो बनाएंगे, तब सभी लोग वीडियो बनाएंगे। अभी सब लोग बोलेंगे बाजार गिरेगा, अमेरिका में ये होगा, चाइना में ये होगा, तो वो होगा, ऐसा होगा, वैसा होगा, बाजार गिरेगा, ख़त्म हो जाएगा, ये तो ये सब बहाना है, सब बहाना है भाई, याद रखो। ये सारी चीज़ें अगर होने वाली है ना तो बाज़ार को पहले पता होता है और हमें बाद में, ठीक है। तो बहाना फिर वही लोग लास्ट में बोलेंगे जब भाग जाएगा स्टॉक तो ये सारे स्टॉक इतना कमाल कर दिया, उतना कमाल कर दिया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, ये फालतू चीज़ें हैं। सेम डायलॉग Laxmi Organic के लिए भी, ये स्टॉक भी आपको काफ़ी सस्ते में मिल रहा है। पहले तो क्या ही बताऊँ, पहले तो जिस कदर इसने रिटर्न निकाल के दिया ना, अनबिलीवेबल था, लेकिन अब जिस तरीके से गिरावट देखने को मिला है और 50% स्टॉक गिर चुका है, तो भाई जहाँ से स्टार्ट हुआ था वहाँ पर ही आपको मिल रहा है। तो क्या आप ऐसे स्टॉक में मौका छोड़ना चाहोगे? नहीं, मेरे हिसाब से नहीं छोड़ना चाहिए, नहीं छोड़ना चाहिए। और इंतज़ार भी नहीं करना चाहिए कि बाज़ार और गिरेगा, इंतज़ार नहीं करना चाहिए। इंतज़ार की घड़ी खत्म हो गई, जो इंतज़ार करेंगे करते रह जाएंगे और फिर बोलेंगे मैंने वीडियो बनाया था, मैंने तो यहाँ बोला था, मैंने तो वहाँ बोला था। भाई प्राइस जो है बॉटम पे है, यही वो चीज़ है जो सभी लोगों को चाहिए होता है। लेकिन ज़्यादातर लोगों का हैबिट होता है ऊपर में ख़रीदना। वो तो देखो कुछ लोगों को हैबिट होता है ऊपर ख़रीदना, आप उसको आप कुछ लोगों को कितना भी बोल दो वो ऊपर में ही खरीदेंगे, उनके ब्लड सेल्स में वही है, समझ लो ना। उनके मतलब क्या बताएं, उनके पास वही मैप है, वही चार्ट है उनके पास, तो इस वजह से वो ऊपर में ही खरीदेंगे, तो उनको कोई मना नहीं कर सकता।
केमिकल के लिए कंपनी काम करती है, सारे सेक्टर में कंपनी काम करती है, जैसे कि फार्मास्यूटिकल हो गया, प्रिंटिंग प्रिंटिंग पैकेजिंग हो गया, एग्रोकेमिकल हो गया, ये सारे सेक्टर में कंपनी काम करती है। और ये सभी चीज़ों का डिमांड आजकल की डेट में बहुत है, बहुत ही ज़्यादा डिमांड देखने को मिलेगा। जाकर देखोगे एनएससी का ऑफिशियल वेबसाइट पर तो लोगों ने फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक लोगों ने डिलीवरी उठा रखा है। बताइए seven thousand nine hundred ninety eight crore का Market कैप है। कल के डेट में अगर ये थर्टी थाउजेंड करोड़ का भी Market कैप हो जाएगा तो क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, नॉर्मल नॉर्मल भी होगा, बिहेव होगा। अब तो ये कंपनी देखो तो डिविडेंड देना भी स्टार्ट कर दिया। बुक वैल्यू देखो फोर्टी नाइन का, ठीक है, चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है बुक वैल्यू, लेकिन साथ साथ में पीई भी देखोगे तो थर्टी का है। अगर पीई फोर्टी से ऊपर चला गया तो टेंशन है, लेकिन पीई अभी देखोगे तो फोर्टी के नीचे है, अट्रैक्टिव है। मैक्सिमम होल्डिंग प्रमोटर्स के पास है। हाँ मानता हूँ फॉरेन वालों ने यहाँ पर थोड़ा माल बेच दिया, चलो जाने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा डोमेस्टिक के पास थ्री परसेंट है और टोटल यहाँ पर देखोगे तो ट्वेंटी थ्री परसेंट है पब्लिक के पास। फिर भी पब्लिक के पास कुछ ज़्यादा माल नहीं है। देखो फॉरेन वाले कभी भी माल खरीद सकते हैं। अभी देखो जो नेक्स्ट क्वार्टर का, अभी जो रिसेंट क्वार्टर का जो डेटा आएगा, हो सकता है वहाँ पर प्रमोटर्स ने, सॉरी फॉरेन या डोमेस्टिक वालों ने माल और ज़्यादा खरीदा होगा। देखिए कंपनी कितना अभी थोड़ा पीछे चल रही है, कितना गिरावट है, वो मत देखिए, कंपनी की कैपेसिटी और कंपनी का फ्यूचर आउटलुक देखिए। कंपनी क्या बोलती है कि भाई हम आने वाले दो सालों में, पाँच सालों में कहाँ पर रहेंगे, वो चीज़ें देखो। कंपनी ने क्या प्रॉमिस किया है वो देखो। अब ये मत देखो कंपनी भाई अभी तो ट्वेंटी परसेंट गिरा हुआ है, थर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट, ये सारी चीज़ें मत देखो। शॉर्ट टर्म में होता रहता, अच्छे अच्छे Stock इतना गिर जाते हैं। तो मेरे हिसाब से बहुत सारे अच्छे Stock हैं जो कम कीमत में मिल रहे हैं। आप बस देखिए, अच्छे Stock को ढूंढिए, अपने पोर्टफोलियो में लंबे समय के लिए रखिए। और अगर Stock Market में नहीं तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।